हो सकता है यार जो काम तुम कर रहे हो उसका फल तुमको आज ना मिले, कल ना मिले, एक महीने में ना मिले, एक साल में भी ना मिले, पर एक बात याद रखो, every effort you put in daily to achieve your dream will count and won't go to waste. हर एक दिन भाई जो तुम काम कर रहे हो उस काम को करके शायद तुम्हें अचानक से रिजल्ट ना मिले, पर एक बात समझ लो, हर एक दिन जैसे जैसे तुम काम करते जा रहे हो वो तुम्हें धीरे धीरे अपने सपने को हकीकत में बदलने की ओर ही ले जा रहा है। मतलब यार तुम्हें रिजल्ट नहीं भी देखने के लिए मिल रहे हैं, पर फिर भी अगर तुम दिन रात काम कर रहे हो तो धीरे धीरे अपने गोल को अचीव करने के पास ही जा रहे हो। अभी यार देखो, तुम में से बहुत सारे लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि मैं बहुत ज़्यादा काम कर रहा हूँ फिर भी मेरा कुछ नहीं हो रहा, तो ऐसे विचार आना बहुत नॉर्मल बात है। जल्दी रिजल्ट ना मिलने पर किसी के भी माइंड में आ सकते हैं, पर अगर तुम लोग हर दिन अपने आप पर काम कर रहे हो, हर दिन अपना बेस्ट देने की कोशिश कर रहे हो, तो just remember this, if you are working hard every single day to achieve your dreams and goals, it will pay off. Maybe not today, maybe not tomorrow, maybe not in a month, maybe not in a year, but one day you definitely get the reward of all your hard work. देखो, जो भी काम तुम कर रहे हो उससे तुम्हें जल्दी रिजल्ट नहीं मिलेंगे, तो तुम्हारा मन उसको क्विट करने का कर सकता है, पर कुछ भी क्विट करने से पहले एक बात समझ लो, जो भी काम तुम हर दिन कर रहे हो वो धीरे धीरे तुम्हें अपने सपने को हकीकत में बदलने की ओर ही ले जा रहा है। मतलब यार तुम्हें रिजल्ट नहीं भी मिल रहे हैं तो भी तुम अगर सही रास्ते पर हो तो आगे बढ़ ही रहे हो। इसीलिए do not quit, do not give up, just keep going every single day, keep learning about yourself, keep building yourself, keep trying your best, and most importantly keep believing in yourself, because that's where the power to achieve greatness lies. कोई भी कोई भी यार तुम अच्छा काम करने की कोशिश करते हो तो उसमें तुमको वक्त लगेगा, और वक्त लगेगा तो तुमको सब्र भी रखनी पड़ेगी, क्योंकि बिना सब्र रखे तुम कोई भी अच्छा काम नहीं कर सकते। अगर तुमको कोई इंस्ट्रूमेंट भी सीखना है तो उसमें भी टाइम लगेगा, अगर तुमको कोई न्यू स्किल भी सीखना है तो उसमें भी टाइम लगेगा, या अगर तुम कोई एक न्यू लैंग्वेज भी सीखते हो तो उसमें भी तुमको टाइम लगेगा। मतलब यार तुम कोई भी अच्छा काम करने का ट्राई करते हो तो उसमें तुमको टाइम तो लगेगा, और टाइम लगेगा तो तुमको पेशेंस तो रखना पड़ेगा, क्योंकि जितना ज़रूरी हार्डवर्क है उतना ही ज़रूरी पेशेंस भी है। पेशेंस भाई तुम्हारे फेलियर को लेसन्स में बदल सकता है, पेशेंस तुम्हारी वीकनेस को पावर में बदल सकता है, पेशेंस तुम्हारे ड्रीम को रियलिटी में बदल सकता है। मतलब यार पेशेंस को तुम एक ऐसा फ्यूल मान सकते हो जो कि तुमको आगे बढ़ाने में, चलते रहने में, काम करते रहने में मदद करता है। Trust me, if you are on the right path, no matter what work you do, if you are working hard every single day, it will pay off.